रसुया संग की कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष नीलू ओगले ने सरकार की वादा खिलाफी को लेकर आख्रोश व्यक्त करते हुए कहा कि हमें सिर्फ आश्वासन देकर चार साल निकाल दिया और अब इस कार्यकाल का आखरी बजट सत्र प्रारंब होने वाला है। हम सभी रसुया कब तक शोशन का शिकार होते रहेंगे। संगठन की समस्थ सदस्यों और पदाधिकारियों से अपील की है कि अब सरकार के इस कार्यकाल का आखरी बजट है अगर अभी हम चुप रहे तो हमारे बारे में विचार नहीं किया जाएगा प्रदेश अध्यक्ष नीलू ओग्रे ने बताया कि बिलासपुर जिला कोटा ब्लॉक में रसोया संग की बैठक रखी गई जिसमें खांडिका एवं सरिता ने बैठक रखी थी जिसमें सभी रसोया बीस तारीक के आंदोलन के लि गनेशी जिला कोश अध्यक्ष धन मोटीन ब्लॉक कोशा अध्यक्ष पानबाय दीदी ब्लॉक अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष नीलू ओग्रे ने आहवान किया है जिसमें सभी रसोया रैली में जाने के लिए समर्त्त हन दिये इस दोरान सभी संकुल अध्यक्ष एवं ब्लॉक अध्यक्ष एवं प्रदेश अध्यक्ष मौझूद रहे संभल जी के साथ धालेश धजो एवं सभी पदादिकारी मौझूद थे इतना नहीं देटें तो जादा से जादा हम अनपोल थे न कराथ अघर ये बज़र सत्रा में इसका değil पर दो हजार बारा से रांधा थे विचारी है एक छोटे से लईका है खई खवाय बर भी पैसा नसीब नहीं हुआ है अगर हम एक दिन के देखा था तो मात्र पचास रुपया है अब महिना के फंद्रा सो तन खा है अब फंद्रा सो में 100 रुपया दाल के किलो है 200 रुपया त तो कोला खई खवाय पर पैसा नसीब नहीं हुआते ऐसे हमर मन के इस्तिती हवाय तो मैं सरकार से ये वीडियो के माथ हम से यही बोलना चाहता हूँ बजड सत्र में जो कलेक्टर जो आपन जन घोशन पत्र में आप मन वादा करे रहे हो वही वादाला पूरा करो या तो फ चाहर 1,80 रुपिय लड़े दे कलेक्टर जो हमर मां घे तेल या तो फिर पांत साल पस्ताइबर तयार हो जाए हमसे से जो टकराहीं पांत साल पस्ताईबर प्रस्ताईबर